नमस्कार, किस्सा यूपी का देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सोनाली। The Kerala story को लेकर पूरे देश में चर्चा हो रही है, जहां मध्य प्रदेश के बाद अब उत्तर प्रदेश में भी फिल्म द केरला स्टोरी को Tax-free कर दिया गया है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने इस फिल्म को Tax-free करने के निर्देश दे दिए हैं। वहीं अब सीएम योगी आदित्यनाथ 12 मई को लोक भवन में अपनी कैबिनेट के साथ ये फिल्म देखेंगे। इससे पहले पश्चिम बंगाल में सीएम ममता बनर्जी ने द केरला स्टोरी को बैन कर दिया था। उनका कहना था कि ये फिल्म मनगढ़ंत कहानी पर है। तो आज द केरला स्टोरी पर चढ़े सियासी पारे पर बातचीत करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
राजीव जी, ये स्टोरी ट्रू स्टोरी है और पीएम मोदी ने भी कहा था कि आतंकियों का पर्दाफाश इस फिल्म से हो रहा है, लेकिन कुछ नेताओं को इससे दिक्कत क्यों है?
दिक्कत इसलिए है क्योंकि ये लोग आतंकियों के साथ हैं, ये लोग उस गैंग के साथ हैं जो इस देश में कन्वर्जन का रैकेट चलाता है, और वो है इस्लामिक जिहादी गैंग, जिसके तुष्टिकरण के लिए इन लोगों ने अपनी राजनीति के दरवाजे खोल रखे हैं।
जी। जी। जी।
क्योंकि जो भी भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ पार्टियां हैं, राजनीतिक दल है, वो सारी की सारी पार्टियां तुष्टिकरण की राजनीति में पूरी तरीके से लिप्त है, संलिप्त है। इन लोगों को लगता है कि हिंदुओं को बेवकूफ बनाना आसान है, मुसलमानों को खुश रखना मुश्किल है, क्योंकि मुसलमानों के खुश रखने में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है।
जी। जी। बिल्कुल।
हर स्टेट में जितनी भी पार्टियां हैं विपक्ष में बैठी हुई, जो अपने आप को समाजवादी, वामपंथी या फिर मध्यपंथी कहते हैं, मिडिल पथ वाले, यानी कांग्रेस जैसी पार्टियां जो न तो समाजवादी है, न ही दक्षिणपंथी अपने आप को कह सकती है, न वामपंथी कह सकती है।
बिल्कुल।
ये कहती है कि हम बीच-बीच में चलते हैं, हमारा जो सेकुलरिज्म का सिद्धांत है, लेकिन इसके सेकुलरिज्म में जो मेन सेकुलर शब्द है वो सेकुलर है कांग्रेस के लिए कि वो मुसलमानों के साथ खड़े हो, हिंदुओं के खिलाफ खड़े हो। यानी कि इन लोगों को द केरला स्टोरी से परेशानी इस बात को लेकर है क्योंकि इसने केवल केरल की बात नहीं की है, केरल से तो प्लॉट उठाया गया है, केरल में जो घटनाएं घट रही है ये एक उदाहरण है, लेकिन ये पूरे देश में ऐसा रैकेट चल रहा है जो कि लव जिहाद के नाम से जाना गया।
जी।
लव जिहाद की जब बात उठी तो सबसे ज्यादा बेचैनी कांग्रेस को ही, मुल्ला मौलानाओं से ज्यादा बेचैन कांग्रेस रही।
जी।
और इसलिए कांग्रेस के समय में गृह मंत्रालय ने रिपोर्ट दी कि लव जिहाद जैसा कोई शब्द है ही नहीं। लव जिहाद तो भारतीय जनता पार्टी या आरएसएस या विश्व हिंदू परिषद ऐसे जो संगठन हैं, ऐसी जो पार्टियां हैं, इन लोगों को क्रिएट किया हुआ है। लेकिन केरला स्टोरी में दिखाया गया है कि ये लव जिहाद कोई आसमान से टपका हुआ शब्द नहीं है।
बिल्कुल।
भले ही ये दो शब्द अपने आप में कंट्राडिक्टरी हों, लेकिन इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। और ये जो ट्रू इवेंट पर, सच्ची घटनाओं पर आधारित है, जिसके जो कैरेक्टर लिए गए हैं वो भी केरल के वो लोग हैं जो कैमरे के सामने आने के लिए तैयार हैं।
जी।
जो उसका एक कैरेक्टर है, उसकी मां ने कैमरे के सामने फिल्म में बोला है कि हमारी बच्ची के साथ ऐसा हुआ, और उसका, उसके बाद दुष्परिणाम तो ये है कि कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार हो या कांग्रेस की सरकार हो, क्योंकि केरल में एलडीएफ और यूडीएफ दो ही जो गठबंधन है उसी की सरकार रहती है।
जी।
एलडीएफ लेफ्ट डेमोक्रेटिक अलायंस जो है, जो लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट की सरकार रहेगी या फिर यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट की सरकार रहेगी, कांग्रेस या वामपंथी पार्टियों की। और इन दोनों के अंदर मुसलमानों के लिए अत्यधिक प्रेम है कि वो लोग कुछ भी कर दें, देश के टुकड़े कर दें, देश को बर्बाद कर दें, फिर भी वोट बैंक की राजनीति ऐसी है कि मुसलमानों के लिए वो कुछ भी करने के लिए तैयार होंगे, तुष्टिकरण की राजनीति ही करते रहेंगे।
जी। जी।
इसलिए राहुल गांधी जो उत्तर प्रदेश की राजनीति करते थे, कहां से चले गए चुनाव लड़ने के लिए? केरल के वायनाड से।
वायनाड।
वायनाड में क्या है स्थिति? वायनाड में तिरपन से पचपन परसेंट तक मुस्लिम आबादी है।
जी।
और राहुल गांधी को लगा कि केरल में भी कहीं जाना है तो उस क्षेत्र को चुनो जहां 50 परसेंट से ज्यादा मुसलमान रहते हों, और इसलिए राहुल गांधी की जीत भी हुई। लेकिन अगर राहुल गांधी का टारगेट वहां पर मुस्लिम है, कम्युनिस्ट पार्टी का टारगेट मुस्लिम है, यानी टारगेटेड वोट की बात कर रहे हैं, उसके विरोध की बात नहीं कर रहे हैं, तो ये लोग जब मुसलमानों की राजनीति कर रहे हैं तो इस बात को कैसे एक्सेप्ट करेंगे कि केरल में कोई ऐसा रैकेट चल रहा है जो हिंदू क्रिश्चियन लड़कियों को, दोनों की बात है, केवल हिंदुओं की बात नहीं है। पहले केरल के क्रिश्चियन थोड़े कंफ्यूज थे, इन लोगों को लग रहा था कि यहां पर कांग्रेस और वामपंथी पार्टियां हैं, तीसरे स्तर पर भारतीय जनता पार्टी अपना बेस बनाने की कोशिश कर रही है, संघ लंबे समय से वहां पर आंदोलन इस बात के लिए कर रही है कि केरल के कई गांव जो हैं मुस्लिम बाहुल, वहां तो अभी भी शरिया कानून चलता है।
जी। जी।
ऐसी स्थिति है केरल में कि मुसलमान चाह रहे हैं कि केरल में कम से कम उनकी आबादी 60 टू 70 परसेंट हो जाए और उसके बाद चूंकि केरल कोस्टल स्टेट है, वहां पर समुद्र की सीमा लगती है और सेपरेटिस्ट मूवमेंट जहां जहां पर होता है, यानी कि अलगाववाद की भावना जो कहा जाता है पॉलिटिकल साइंस में कि अलगाववाद की भावना केंद्र से दूरी के साथ ज्यादा पनपती है।
जी। जी।
हिंदुस्तान के लिए अगर उदाहरण के तौर पर देखें तो ये सारे उदाहरण मिल जाएंगे, क्योंकि दक्षिण भारत में भी द्रविड़ प्रदेश की मांग उठी, कश्मीर में अलगाववादी आंदोलन चल रहे हैं और अभी भी ये लोग कश्मीर की आज़ादी के नारे लगा रहे हैं। केंद्र से यानी कि दिल्ली से दूरी के आधार पर वहां पर प्रशासनिक नियंत्रण थोड़ी कमजोर हो जाती है। नॉर्थ ईस्ट को देखें, वहां पर भी सेपरेटिस्ट मूवमेंट हर स्टेट में चलते रहे हैं।
जी।
क्या कभी उत्तर प्रदेश को कहा जा सकता है कि भारत से अलग होने के लिए आंदोलन चले? वहां पर उत्तर प्रदेश के अंदर दूसरे स्टेट बनाने की मांग हो सकती है, क्योंकि ये बड़ा प्रदेश है। बिहार के लिए होगा, मध्य प्रदेश के लिए होगा, नहीं होगा। होगा कहां? जो केंद्र से ज्यादा दूरी और जिसका बॉर्डर जो है वो ओपन हो, बीच में ना हो। और केरल के लिए ये सारी सुविधाएं हैं। जिस दिन वहां पर 60-70% मुस्लिम आबादी हो गई, उस दिन केरल में ये लोग अलगाववादी आंदोलन चलाएंगे। और इसी को द केरला स्टोरी ने एक्सपोज किया है कि केवल ये बात नहीं है कि आईएसआईएस वहां पर एक कॉन्स्पिरेसी कर रही है कि यहां से हिंदू या क्रिश्चियन लड़कियों को फंसाओ जाल में और उसके बाद उससे शादी करो और उसको सीरिया भेजो, अफगानिस्तान भेजो इस्लाम के लिए लड़ने के लिए।
जी। जी।
ये कॉन्स्पिरेसी का एक हिस्सा है। दूसरा हिस्सा ये भी है कि किस तरीके से वहां पर आईएसआईएस नहीं बल्कि पूरा इस्लामिक वर्ल्ड लगा हुआ है, पैसा फेंको और केरल में हिंदू लड़कियों को अपने जाल में फंसाओ, कन्वर्ट करवाओ। और फिर वो कहता है कि जो आलमगीर, औरंगजेब, इन लोगों ने भारत को गजवाए हिंद नहीं बना पाया, तो हम गजवाए हिंद पूरे भारत को तो नहीं बना पाएंगे, लेकिन एक और पाकिस्तान केरल में पैदा करके रहेंगे। और ये कॉन्स्पिरेसी कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार और कांग्रेस ऐसा नहीं है कि नहीं समझ रही है, लेकिन ये लोग उसका साथ देने वाली पार्टियां हैं।
यानी कि आतंकियों की की हुई गलती पर पर्दा डाल रही हैं ये पार्टियां।
आतंकियों की बात नहीं है सिर्फ, आतंकी मतलब कौन, ये इस्लामिक एजेंडे की बात है।
जी।
आतंकवाद बोल के एक इस्लामिक एजेंडे पर पर्दा डालने की कोशिश की जाती है।
जी।
जहां आतंकवाद की बात आएगी वहां पर हो जाएगा बैड टेररिज्म और गुड टेररिज्म। वहां पर यह बात होने लगती है कि जो बैड टेररिज्म है वो इस्लाम का वो हिस्सा है जिसको काला अध्याय कहा जा सकता है। गुड टेररिज्म वह है जो कि अच्छे लोग हैं, किसी मकसद के कारण भटक गए हैं। जैसे कांग्रेस के लोग कहते हैं कि कश्मीर के वो युवा जो आतंकवादी बन गए हैं वो भटके हुए युवा हैं, आतंकवादी भटके हुए हैं, वो बदले की भावना से ग्रसित हैं क्योंकि कश्मीर में उनके साथ भी कुछ हुआ है गलत।
जी।
लेकिन यहां पर जब आतंकवाद को अलग कर दो तो भी ये बात सामने आएगी कि इस्लामिक एजेंडा पूरी दुनिया में जो चल रहा है उसका एक जो तरीका है वो केरल में जोर शोर से चल रहा है। चल तो हर जगह रहा है। जो लव जिहाद की बात होती है उसमें उत्तर प्रदेश ऐसा कोई उदाहरण नहीं है कि उत्तर प्रदेश में ये चीज़ें नहीं चली, और उत्तर प्रदेश में इसके खिलाफ बड़ा आंदोलन चला। पश्चिम उत्तर प्रदेश में एक नहीं कई संगठनों ने इसके लिए आवाज़ उठाई। बजरंग दल ने तो कई रिपोर्ट सौंपे थे और कई बार मेरठ जैसे शहर में आंदोलन किए गए कि हिंदू लड़कियों को कैसे अपनी जाल में फंसाया जाता है। एक छोटे-छोटे मैकेनिक के काम करने वाले मुस्लिम लड़कों को पैसा देकर महंगी बाइक दी जाती है।
जी।
इनको बोला जाता है कि मंदिरों के सामने जाओ। ये अपने नाम भी ऐसे रखेंगे सोनू मोनू टोनू टाइप कि पता ही नहीं चलेगा कि ये हिंदू है या मुसलमान है।
बिल्कुल।
और जब प्यार के जाल में फंस जाए उसके बाद ये खुलते हैं कि वो उसका असली जो नाम क्या है, धर्म क्या है, पहचान क्या है।
नाम क्या है?
और इमोशन में बह के लड़कियां उसके साथ कन्वर्ट करने के लिए, होने के लिए तैयार हो जाती है, धर्म ईमान बदलने को तैयार हो जाती है। और इसीलिए उत्तर प्रदेश में इसके खिलाफ कई कड़े कानून भी लागू किए गए। तो अब जब केरल स्टोरी सामने है, जो द कश्मीर फाइल से भी ज्यादा भयानक विस्फोटक माना जा सकता है, जो वैचारिक परिवर्तन की बात करता है, कैसे वैचारिक तौर पर ये लोग कॉन्स्पिरेसी करते हैं लड़कियों को फंसाने के लिए, लड़कियों को कन्वर्ट करने के लिए, क्योंकि ये आसान तरीका माना जाता है।
बिल्कुल।
कन्वर्जन के लिए अगर मेल को टारगेट किया जाएगा तो उसका रेशियो कम होगा।
जी।
बहुत ज़्यादा प्रलोभन के आधार पर ही कोई लड़का कन्वर्ट होता है, लेकिन लड़कियों को एक टारगेट किया जाता है, शादी का झांसा, प्यार।
लड़कियां इजी टारगेट है।
और टारगेट इसीलिए है क्योंकि उसको प्यार के जाल में फंसाया जाता है। ये जो लव जो पूरे तरीके से इंडस्ट्री, फिल्म इंडस्ट्री से लेकर साहित्य तक में बार-बार ये दिमाग में भरा गया है कि प्यार अंधा होता है, वही सोच के साथ आगे बढ़ती है और बोलती है कि प्यार के लिए तो कुछ भी किया जा सकता है ना। और यही केरल स्टोरी में दिखाया गया है कि जो बोलती है कि प्यार के लिए कुछ भी किया जा सकता है, वो कैसे बाद में तड़पती है कि हमने प्यार के लिए कुर्बानी दी लेकिन सामने वाले ने मेरा इस्तेमाल किया।
जी।
ये जो आज प्रचलन चल रहा है उसी प्रचलन के खिलाफ है। और इसीलिए जिन जिन स्टेट में मुसलमानों की वोटिंग में बड़ी भूमिका है, उस स्टेट के तथाकथित सेकुलर पार्टियां परेशान है, चाहे ममता बनर्जी हो या फिर कांग्रेस शासित प्रदेश हो या फिर वामपंथी पार्टियां हो, ये सारे के सारे इसी कारण परेशान हैं। लेकिन जो सनातन के लिए लड़ रहा है वो परेशान नहीं होगा, वो तो इसे प्रमोट करने की कोशिश करेगा। और वही काम योगी आदित्यनाथ कर रहे हैं, वही काम मध्य प्रदेश में किया गया और वही बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बोला कि किस तरीके से एक बड़ी साजिश हिंदुस्तान में चल रही है और हम लोग चुपचाप बैठे हुए हैं। अब तो इसके खिलाफ बड़ा आंदोलन करना ही पड़ेगा। यानी कि द केरल स्टोरी जो है वो समाज को झकझोरने वाला है और इसको देखने के बाद ये महसूस होगा कि ये ट्रैप का मतलब क्या होता है। जो अब तक लव जिहाद पर रिपोर्ट छप रहे थे, जो बाहर से जानकारी मिल रही थी, उसको विजुअल माध्यम से कैसे लोगों के सामने लाया गया है। और अब द केरल स्टोरी के माध्यम से उत्तर प्रदेश में भी योगी आदित्यनाथ ने जो फैसला किया है कि Tax-free किया जाएगा, लोगों को परिवार के साथ देखना चाहिए और परिवार के साथ देखने के लिए सिर्फ सिनेमा हॉल नहीं है बल्कि उत्तर प्रदेश में इसे घर-घर तक पहुंचाने के लिए व्यवस्था भी की जा रही है।
बहुत बहुत धन्यवाद राजीव जी बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
जी हाँ, तो देखा आपने द केरला स्टोरी पर पूरे देश में सियासी पारा चढ़ा है। ये फिल्म एक आई ओपनर के तौर पर देखी जा रही है, लेकिन कुछ नेताओं को ये कहानी मनगढ़ंत लग रही है। लेकिन जब जब जिहादियों का सच सामने आता है तब तब ममता जैसे नेता उनकी गलतियों पर पर्दा डालने आगे आ जाते हैं। वहीं मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में फिल्म को Tax-free करके बीजेपी ने यह दिखा दिया है कि जिहादी और कट्टरपंथियों की सच्चाई पर अब पर्दा नहीं डाला जाएगा। इस फिल्म में साफ तौर पर आतंकी और लव जिहाद का पर्दाफाश किया है। शायद इसीलिए कुछ नेताओं को इससे मिर्ची लग गई है। किस्सा यूपी का मैं आज के लिए इतना ही। देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।